महिला आरक्षण की बात है, आज पिछड़ों की मांग उठी, हमने भी उठाई, पिछड़ों की और दलितों की आरक्षण के अंदर आरक्षण होना चाहिए, ये सच बात है। कांग्रेस ने भी उठाई, लेकिन कांग्रेस ने अगर आज उठाई तो जो 2009 से 2014 तक जो कांग्रेस इस बिल को लेके आई थी, जब पिछड़ों के लिए व्यवस्था क्यों नहीं थी? तो बेसिकली क्या दोनों तरफ एक ही जैसे ए, सोच और एक ही जैसी मांग होनी चाहिए, जब सरकार में रहो तब भी और जब सरकार में ना रहो तब भी। जहां तक बात है sanatan dharma के जब खिलाफ बोला वो भी गलत था, चाहे सिख धर्म हो, चाहे बौद्ध धर्म हो, चाहे जैन धर्म हो, चाहे हिंदू धर्म हो, चाहे मुस्लिम धर्म हो, किसी के खिलाफ भी बोलने की किसी को भी मेरे हिसाब से ठीक नहीं है। और अब ये मुद्दा काफी एक तरीके से शांत हो चुका है, तो अब सनातन के फेवर में वहां के गवर्नर बोल रहे हैं, मेरे हिसाब से वो भी अब उसकी जरूरत नहीं है। और जहां तक बात है विपक्ष का जो गठबंधन बन रहा है, उसमें जो कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी है उसकी जिम्मेदारी बैठती है कि जो उसके घटक दल और पार्टनर अलायंस हैं उनको वो रोके और उस किसी भी धर्म के खिलाफ ना बोलने दें, जिससे बीजेपी को मौका ना मिले उसका फायदा उठाने का।